नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyinhindi के यूट्यूब चैनल में। तो once again I am live और मैं लाइव आ चुका हूँ। आप सभी लोग फटाफट आ जाइए। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि मैं रात के साढ़े दस बजे आऊँगा, थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ मैं। बायोलॉजी साइंस के क्वेश्चन को देखेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे सभी के सभी। तो अगर आप लोग को मेरी आवाज़ आ रही है तो फटाफट आप लोग आ जाइए लाइव। सभी लोगों को अगर मेरी वॉइस सही से आ रही है तो आप लोग लाइव आ जाइए फटाफट।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत।
ओके, तो बहुत सारे लोग आ गए हैं यहाँ पे लाइव। चलिए अब क्लास को हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं। टिंकू प्रसाद जी, राकेश, राजेश जी, धर्मेंद्र कुमार, अंकित सिलना जी, प्रमोद सोनी, एजीज खान, नीरज सिंह, शशि देवी जी, वी के जी, भूरिया न्यूज सॉन्ग, विजेंद्र हुड्डा जी, निशा आर्या, प्रमोद सोनी, विष्णुप्रिया, सभी को मेरी वॉइस सही से आ रही है। आप लोग आंसर भी करते रहिए। और हाँ देखिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, कोई भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा, सभी के सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं ना पहले क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, आप लोग सभी लोग इसका आंसर करके बताएंगे मुझे कि क्या होगा आंसर। पेनिसिलिन कहाँ से निकाला जाता है? जी हाँ, बताना है आपको पेनिसिलिन दोस्तों कहाँ से निकाला जाता है। प्रणाम पूजा जी, कैसी हैं? गुरुजी प्रणाम, आप लिख रही हैं जी, thank you. सभी लोग आ गए हैं, चलिए फटाफट सभी लोग आ गए हैं, अब हम क्लास स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप लोगों के आंसर चाहिए मुझे सबके। हाँ चलिए पहला क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा जी? फर्स्ट आंसर हमारा जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखिए, जी हाँ तीसरा वाला हो जाएगा यहाँ पे। इस क्वेश्चन का third answer is the right answer. Penicillin दोस्तों फफूंदी फंगस से निकाला जाता है, ठीक है। इसके बारे में सभी क्वेश्चन के मैं आपके थोड़े थोड़े डिटेल भी देते रहूँगा। प्रीति कुशवाहा जी हाँ, सभी क्वेश्चंस के मैं थोड़े थोड़े डिटेल भी दे दूंगा। जैसे पेनिसिलिन, ठीक है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसको खोजा था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1929 में, ठीक है, सन 1919 में खोजा था पेनिसिलिन को, ठीक है। हाँ, पेनिसिलिन क्या है? एक एंटीबायोटिक है, ठीक है। ये पेनिसिलिन नोटम नामक फफूंद से निकाला जाता है। चलिए नेक्स्ट हैं, इसका आंसर बताएंगे क्वेश्चन नंबर दूसरे का। सभी लोगों के आंसर आने चाहिए। क्वेश्चन आप देखिए कि which is the effect of antigen in an ill person. एक रोगी में प्रतिजैविक का प्रभाव क्या होता है, बताइए। एक रोगी में प्रतिजैविक का प्रभाव क्या होता है? क्वेश्चन को पढ़िए और फिर आंसर दीजिए। जी सभी क्वेश्चन में मैं आपको तीन सेकंड की टाइमिंग दूंगा, तीन सेकंड में मैं आंसर बता दूंगा आपको। जी बिल्कुल सही आंसर है। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर दूसरा वाला, it increase the production of antibodies, यह प्रतिरक्षी के उत्पादन को बढ़ाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दूसरा वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो दूसरा वाला आंसर है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट चलिए, तीसरा क्वेश्चन देखिए, which among the following help circulation of blood. रक्त के स्कंदन में कौन सहायता करता है? रक्त के स्कंदन में कौन सहायता करता है? ठीक है, बताइए, एरिथ्रोसाइट, रक्त प्लेटलेट, मोनोसाइट या फिर लिम्फोसाइट्स। जी, दूस-, तीसरे क्वेश्चन का आंसर बताइए। सही कहा आपने, यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चौथा, लिम्फोसाइट, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? लसिका कोशिका ना। इस क्वेश्चन का चौथा आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? लसिका कोशिका। रक्त के संचरण में ये सहायता करती है, ठीक है, याद रखेंगे। कशेरुकी प्रतिरक्षी तंत्र में लसिका कोशिका श्वेत रक्त कण का एक प्रकार होता है। श्वेत रक्त कण का मतलब क्या होता है? डब्ल्यू बी सी। तो इसका कमेंट करके आपको बताना है कि डब्ल्यू बी सी का जीवन काल कितना होता है। आप सभी लोगों के आंसर्स कमेंट बॉक्स में इसका आना चाहिए, ठीक है। जो श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं इनका जीवन काल बताना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन चौथा देखिए, निम्नलिखित में कौन विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है? Which among the following is a large spectrum antibiotic. जी बताएंगे गौरव जी, ईश्वर, आरती मिश्रा जी, कृति, शारदा जी, कल्याण द्विवेदी, प्रिंस राज जी, उषा सैनी, अमन, अ, पूजा शुक्ला। सही है आप सभी लोग के आंसर। बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टडी इन द फैमिली में। लगातार क्लासेस के थ्रू मैं आपकी सभी चीज़ों को Cover-, कंप्लीट करा रहा हूँ और इसी तरह ये आगे कंटिन्यू चलता भी रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो बताइए राइट आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा? जी बिल्कुल सही, यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा देखिए तीसरा वाला। इस क्वेश्चन का जो तीसरा वाला आंसर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, क्या है? एम्पीसिलीन। जी हाँ, देखिए क्या है आपका प्रतिजैविक, मतलब शरीर में कृत्रिम रूप से प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए आजकल बहुत सारे देखिए एंटीबायोटिक की खोज की जा सकी है। एंटीबायोटिक बनाने का मुख्य स्रोत होता है कवक और बैक्टीरिया। बहुत सारे एंटीबायोटिक है जैसे एम्पॉक्सिन है, एम्पिसिलिन है, टेट्रासाइक्लिन है, टेरामाइसिन है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे इस क्वेश्चन का जो तीसरा वाला आंसर है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँचवा, इसका आंसर बताइए। हाँ, निम्नलिखित में से किससे अंगोरा ऊन निकाला जाता है? अंगोरा ऊन, Angora wool is extracted from, कहाँ से निकाला जाता है बताइए। राहुल, पूजा जी, सभी लोगों के आंसर आने चाहिए। क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है क्या? कोई प्रॉब्लम हो रही है क्या? ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है किसी को? जी बताइए क्या होगा आंसर इसका? सही है, यहाँ पे राइट आंसर होगा किसका? जी हाँ, अंगोरा ऊन दोस्तों, ऑप्शन नंबर पहला इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आएगा ए। हाँ देखिए पहला वाला खरगोश, खरगोश के द्वारा निकाला जाता है, यहाँ पे खरगोश से निकाला जाता है अंगोरा ऊन। पहला वाला आंसर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अंगोरा ऊन कहाँ से निकलता है? खरगोश से। वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, मैं देख रहा हूँ। जैसे कभी-कभी नेटवर्क चला जाता है तो आप लोग को नेटवर्क इशू हो जाता है, तो आप लोग ज़रूर से बता दीजिएगा इस चीज़ को, ठीक है। चलिए, तो याद रखेंगे रैबिट से। छठवां क्वेश्चन देखते हैं। छठवां क्वेश्चन आपका क्या है, which of the following disease affect women easily than that of man. महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी की प्रवृत्ति अधिक होती है, बताना है आपको। मतलब ऐसा कौन सा चीज़ होता है जो महिलाओं में ज़्यादा होता है पुरुषों की अपेक्षा। जी, चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, आप लोग आंसर कीजिए फटाफट। सभी के आंसर चाहिए तो आने चाहिए दोस्तों, और आप सभी लोग वीडियो को एक लाइक कर देना। जी, राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा वाला, देखिए गठिया। जी हाँ, महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा गठिया नामक बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है, क्योंकि इसका रीजन क्या है, इसके पीछे रीजन ये है कि महिलाओं में जोड़ों का दर्द में, जोड़ों के, के दर्द में अस्थि संधियों में सिट्रिक अम्ल की क्रिस्टल जमा हो जाती है, जिसके कारण उनके संधियों में उनको दर्द महसूस होने लगता है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, पहला वाला। स्क्रीन क्लियर नहीं आ रहा है, स्क्रीन क्लियर नहीं आ रहा है आप लोगों का, एक मिनट रुकिए, अच्छा मैं देख रहा हूँ, अभी ठीक है, एक मिनट रुकिए, आप ऑफ करके उसको ऑन कर लीजिए, एक बार बंद करके चालू कर लीजिए, सही हो जाएगा, ठीक है। एक बार ऑफ करके ऑन कर लीजिए, मतलब बैक करके फिर से आप ऑन कर लीजिए, सब कुछ सही हो जाएगा फिर से। हाँ, थोड़ा बहुत यहाँ पे नेटवर्क इशू है, मैं भी देख पा रहा हूँ, थोड़ा बहुत नेटवर्क इशू है, वो सही हो जाएगा, वो सही हो जाएगा, ठीक है। आ, म-, थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं, मैंने बोला था ना कि कोई भी कोई दिक्कत होगा तो मुझे बता दीजिएगा ज़रूर से, मैं देख रहा हूँ इसको, क्योंकि ये नेटवर्क इशू पता नहीं कब जाएगा मेरा, बार बार नेटवर्क इशू होता है। अच्छा मुझे भी नहीं लगता है, बट अब क्या कर सकते हैं इसके लिए। चलिए, अब आई थिंक अब नहीं होगा आपको, आई थिंक अब नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखिए, पीयूष ग्रंथि इज लोकेटेड, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड इज लोकेटेड, कहाँ पे होता है पीयूष ग्रंथि, बताएंगे आप लोग। कोई प्रॉब्लम नहीं है जी, सही है, सब क्लियर है, चलिए सब ठीक है, ऑन रखते हैं। तो पीयूष ग्रंथि कहाँ पे होती है बताना है आपको। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा पहला वाला, एक पहला वाला आंसर सही हो जाएगा, मस्तिष्क ब्रेन। जी हाँ, देखिए पीयूष ग्रंथि के बारे में आपको बताना चाहूँगा, पीयूष ग्रंथि मास्टर ग्रंथि कही जाती है और हाइपोथैलेमस ग्रंथि पीयूष ग्रंथि के भी मास्टर का काम करती है। देखिए मस्तिष्क का वह भाग होता है ये जो कि तंत्रिका तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र और प्रमुख संयोजन की भूमिका को निभाता है। मतलब यह शरीर के ताप, भूख प्यास का लगना, लैंगिक आचरण तथा सन-, शरीर की सुरक्षा का नियंत्रण करता है। तो ऑप्शन नंबर पहला वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर बताएंगे आप लोग। <clears throat> क्वेश्चन नंबर आठ, यदि एक पेड़ है जिसके तने का अनुप्रस्थ पर-, प्रच्छेद करने पर पचास घेरे दिखाई देते हैं तो उस पेड़ की आयु कितनी होगी बताइए। अगर उसमें जो पचास रिंग, ग्रोथ रिंग है जो पचास दिखाई दे रहे हैं तो उसकी आयु कितनी होगी जी बताएंगे आप सभी लोग।
इसको क्या बोलते हैं? इसको, इस प्रक्रिया को बोलते हैं डेंड्रोक्रोनोलॉजी। विज्ञान की ये डेंड्रोक्रोनोलॉजी शाखा है जिसमें हम आयु का अध्ययन करते हैं। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा वाला, पचास वर्ष। अगर उसमें ग्रोथ रिंग जो है वो पचास दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि उसमें पचास, वो जो, जो पेड़ है वो पचास साल तक जीवित रहेगा, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, क्वेश्चन नंबर नाइन, प्याज निम्नलिखित में से किसका विकसित रूप है? ठीक है, आपको बताना है प्याज निम्नलिखित में से किसका विकसित रूप है। सर आपका वॉइस बहुत क्यूट है, अच्छा बहुत क्यूट है। सर डेली क्लास इसी टाइम होती है? जी हाँ, डेली क्लास इसी टाइम होती है। तो आपको बताना है किसकी विकसित रूप है। यस यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा स्टीम। ये एस टी ई एम होगा, ए एम नहीं होगा, स्टेम होगा इस क्वेश्चन क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। तना, देखिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मैं थोड़ा थोड़ा आपको डिटेल भी बताना चाह-, चाहूँगा यहाँ पे। जैसे भूमिगत रूपांतरण होता है, इसको अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन बोलते हैं। इसमें देखिए आता है कंद, जो है ट्यूबर होता है, जैसे आलू होता है। एक आता है सल्क कंद, जिसको हम बल्ब बोलते हैं, जैसे प्याज लहसुन होता है। एक आता है घन कंद, कॉर्न होता है, जैसे बंडा अरबी बोलते हैं इसको। एक आता है प्रकंद, जैसे हल्दी और अदरक होता है यहाँ पे। तो फिलहाल इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा स्टेम, ऑप्शन नंबर दूसरा वाला, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, रेडियोलॉजिस्ट आंतों का सीधा एक्स किरण फोटोग्राफ सामान्यतः क्यों नहीं लेते हैं? डायरेक्ट एक्स किरण फोटोग्राफ क्यों नहीं लेते हैं, बताना है आपको। जी बताएंगे कल्याण द्विवेदी, गौरव, शैलेंद्र जी, जी हाँ, प्रिंस, मिस्टर अर्जुन जी, भीम जी, आरती मिश्रा। राइट आंसर आपका क्या होना चाहिए? जी हाँ, सही आंसर है आपका ऑप्शन जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर देखिए थर्ड वाला। संजय कुमार ने सब्सक्राइब किया, बहुत बहुत स्वागत है आपका studyinhindi परिवार में संजय जी। देखिए एक्स किरणें का काम क्या करती है? एक्स किरणें बिना अच्छा प्रतिबिंब बनाए आंतों को चीर कर उनके पार निकल जाती हैं, इसी वजह से ऐसा होता है, ठीक है। वो हड्डियों को क्रॉस करते हुए बाहर निकल जाती है। अगर मैं क्वेश्चन पूछूं आप लोगों से तो क्या आप लोग बताएंगे कि एक्स किरणें की खोज किसने की थी? चलिए बताइए, एक्स किरणों की खोज किसने की थी? एक्स जो रेज है यहाँ पे, इसकी खोज किसने की? देखते हैं कौन बताता है, बताइए। चलिए मैं बता देता हूँ, रॉन्टजन का नाम सुना होगा आप लोगों ने, रॉन्टजन। हाँ, रॉन्टजन ने की थी एक्स किरणों की खोज। कोनार्ड रॉन्टजन ने की थी दोस्तों एक्स किरणों की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए। इलेवन क्या है? मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्न पदार्थों की कमी से हो जाता है। किसकी कमी से हो जाता है भाई बताइए? <clears throat> जी आप सभी लोग ज़रूर से क्वेश्चन को सॉल्व किया करिए, धीरे धीरे सॉल्व करिए। हाँ, मैं लास्ट में सबसे बात भी करता हूँ क्योंकि अभी आपका प्रैक्टिस करना क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों का। तो आप लोग को पता होना चाहिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा वाला, जी चौथा वाला आंसर सही हो जाएगा यहाँ पे जल। जी हाँ, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन किन पदार्थ की कमी के कारण हो जाता है दोस्तों? तो हाँ, ये जल के कारण, वाटर के कमी के कारण हो जाता है। मैं बताना चाहूँगा, देखिए जो अत्यधिक मात्रा में जल या फिर तरल पदार्थ बॉडी से निकल जाते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण। स्पेशली बता, अगर इसके बारे में बताऊं जो डिहाइड्रेशन है, इसमें जो मेन नुकसान होता है दोस्तों वो आंतों का होता है, ठीक है। मतलब आंत में एक तरीके से दर्द भी उत्पन्न हो जाता है यहाँ पे। जो, जो नुकसान पहुंचता है वो बेसिकली आंतों का दहन, उसी को देखिए कीटाणु और वायरस होने की वजह से अवशोषण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन बताएंगे, क्वेश्चन नंबर बारहवां देखिए, परखनली शिशु से संबंधित तथ्य क्या है? इन चारों ऑप्शन में से बताइए क्या होगा आंसर। पढ़िए एक बार आंसर, ऑप्शन को पढ़ेंगे तब आप लोग आंसर कर पाएंगे अच्छे से। दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों ने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अभी के अभी तुरंत कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। हाँ, आते ही पहला काम आपका होना चाहिए वीडियो को लाइक करना, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, embryo is placed in uterus after two months. भ्रूण को दो महीने बाद गर्भाशय में स्थानांतरित कर दिया जाता है। परख नली शिशु, आप लोगों को पता है ना, टेस्ट ट्यूब, टेस्ट ट्यूब बेबी, आप लोगों ने सुना होगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर बताएंगे आप लोग। छोरा मैं हरियाणा का, बहुत बहुत स्वागत है आपका हरियाणा के छोड़े। किस वृक्ष, किसी वृक्ष की आयु निर्धारण निम्नलिखित में से किस कारण से हो सकती है? आयु का निर्धारण कैसे हम कर सकते हैं? चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे हैं, बताइए फटाफट। जी सभी के आंसर आने चाहिए। मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बताया था, हाँ, आयु का निर्धारण कैसे होता है। जी सही कहा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा उसके ग्रोथ रिंग को काउंट करके, उसके विकास जो विलय विलय हैं, वलय हैं, उनको अगर हम लोग काउंट कर लें, गिन लें, तो हम बता सकते हैं कि वो पेड़ कितने दिन तक जीवित रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह देखिए क्या है, साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्ट प्रायः पशु कौन सा है? अ रेयर एंड इंडेज, हाँ, endangered animal in Silent Valley, मतलब एकदम खत्म होने के कगार पे है। तो पहली बात आपके दिमाग में आना चाहिए कि भैया साइलेंट वैली है कहाँ पे, तो ये मैं बता दूं, साइलेंट वैली है आपका केरल राज्य में, केरल स्टेट में है ये साइलेंट वैली, और यह राष्ट्रीय उद्यान भी है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा आंसर सही हो जाएगा? बिल्कुल सही, इस आंसर का होगा जो शेर की पूंछ जैसा मिक्यायु इज द राइट आंसर. जी इस क्वेश्चन का ये आंसर जो होगा, शेर की पूंछ जैसा मिक्यायु, ये एक मतलब आई यू सी एन के द्वारा रेड लिस्ट में है, ये कभी भी खत्म हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। दोस्तों सर यूपी टेक के नहीं पढ़ाते हो, सपना शर्मा। देखिए अगर साइंस के क्वेश्चन आते हैं तो ऐसे क्वेश्चन जरूर आएंगे सपना जी। जी देखिए, जंतुओं में वह एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिसके आधार पर वे डैश से ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। उनके पास कौन सी एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिससे वो डैश से मतलब किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं कर सकते हैं? सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर पहला वाला ही, वो फैट से, जी हाँ, वसा से ऊर्जा प्राप्त नहीं कर सकते हैं। ये सब मनुष्यों में होता है बट जंतुओं में ये एंजाइम प्रणाली नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर जी आपका, अरे thank you so much to all of you, बहुत बहुत स्वागत है आप लोग के। आप लोग कमेंट देख के दिल खुश हो जाता है। Fat is the right answer ना, याद रखेंगे जंतुओं में ऐसे एंजाइम प्रणाली होती है जिससे वो कि वसा से ऊर्जा प्राप्त कर सकें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए, क्लोन की कॉलोनी ऑफ एन, क्लोन की कॉलोनी, भाजपा का कर सागर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जितने भी लोग नए हैं आप लोग फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। मैं झारखंड से हूँ सर, आनंद चौबे जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ठीक है, देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन पढ़िए एक बार फट से फटाफट आंसर दीजिए। क्लोन की कॉलोनी हम किसको बोलते हैं? यू आर राइट, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा वाला, cell having similar genetic constitution, एक समान आनुवंशिक संगठन वाली कोशिकाओं को दोस्तों हम लोग बोलते हैं क्लोन की, जो कि क्लोन इज, हाँ क्लोन, क्लोन की कॉलोनी बोलते हैं यहाँ पे ना, एक समान। जी दोस्तों आप सभी लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया, क्यों नहीं किया भाई? सभी लोग वीडियो को शेयर करिए फटाफट। हाँ सभी लोग फटाफट शेयर कीजिए वीडियो को। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, एस्बेस्टॉस द्वारा फैला रोग होता है, आपको बताना है एस्बेस्टॉस द्वारा फैला रोग होता है, क्या होता है पता है आप लोग को? एस्बेस्टॉस कि, किसने किसको पता है? सभी क्वेश्चंस को आप लोग देखना। तरन जी मैं छत्तीसगढ़ से हूँ सर, हमें ओके। देव कुमार जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। हाँ सही है आपका यहाँ पे आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर पहला वाला, वात स्फीति। जी हाँ, जो यह बीमारी आमतौर तक अभ्रक युक्त पदार्थों के अत्यधिक उपयोग या फिर इसमें काम करने के स्वरूप होता है। मतलब जो लोग भी खनन में काम करते हैं, अभ्रक के उत्पादन में, संचालन में काम करते हैं, उनको ये बीमारी हो जाती है। ये फेफड़ों से संबंधित बीमारी है ना, फेफड़ों से सांस लेने में बहुत कष्ट होने लगता है, ऐसा ये बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन, आँख में वर्णदर्शन कलर विजन निम्नलिखित में से किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? जो कलर विजन है बताना है आपको जी, बताइए फटाफट बताएंगे आप लोग। यस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कोन। ऑप्शन नंबर देखिए चौथा वाला हो जाएगा कोन शंकु ना। कुछ व्यक्तियों में देखिए आंखों के सभी रंगों को देखने की क्षमता नहीं होती, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कलर विजन, मतलब वो सब चीज़ों को सही से नहीं पहचान पाते, इसको क्या बोलते हैं? कलर विजन। तो कलर विजन देखिए इस प्रकार बहुत सारे होते हैं यहाँ पे। यह रेटिना के शंकाकार मतलब कोन शंकु कोशिकाओं के विभिन्न दोषों पर निर्भर करता है यहाँ पे, ठीक है। एक तरीके से देखा जाए तो ये जेनेटिक आनुवंशिक बीमारी है और इसका कोई इलाज भी नहीं है। ये अगर इस बीमारी, ये बीमारी अगर आपको हो जाती है तो आप बेसिकली हरा और लाल की पहचान नहीं कर पाते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उन्नीसवां, चाय पत्तियों के संसाधन निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है? चाय पत्तियों के संसाधन में कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है जी बताना है आपको। चाय पत्ती बनाने में संसाधन मतलब प्रोसेसिंग में कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है? यू आर राइट, यहाँ पे फर्मेंटिंग किडवन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा जी। इस क्वेश्चन का जो थर्ड आंसर है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए क्या है कि सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषणी क्रियाकलाप कहाँ पे होते हैं जी बताएंगे। अरे आ, कैथरीना मिल्स मिंजी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और गौतम जी, नीलेश, शुभी जी, बहुत सारे लोग आ गए हैं क्लास में। आप सभी लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया है, शेयर कर दिया है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है ये बायोलॉजी की, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। इस क्वेश्चन का देखिए राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा क्या? जी हाँ, सही आंसर आपका हो, हो जाएगा। मुकेश सिंह जी बोल रहे हैं कि बिहारी का नाम नहीं लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है भाई। हाँ देखिए, प्रकाश के नीले व लाल क्षेत्र में, जो कि प्रकाश संश्लेषण जो ज़्यादा क्रियाकलाप होते हैं, फोटोसिंथेसिस सिंथेसिस जो प्रक्रिया होती है वो प्रकाश के नीले और लाल क्षेत्र में होती है। देखिए ये बताइए आपको एड्स वायरस क्या होता है, बताना है आप सभी लोग को, एड्स वायरस क्या होता है बताइए। AIDS virus acquired immunodeficiency syndrome, जी सही है आपका राइट आंसर। ये आपका एक सूत्री आरएनए होता है, ठीक है, सिंगल, सिंगल स्ट्रैंड, हाँ सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। ऑप्शन नंबर पहला एकदम सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, 22, बाईसवां क्वेश्चन देखिए, शराब पीकर वाहन चलाने के लिए श्वसन परीक्षण के लिए यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? अब breath test use by traffic police to check drunker drunk in drive use, क्या है वो किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं बताएंगे सभी लोग बताइए। कार्तिक जी, शोखा जी, देव कुमार जी, रोशन, गुलशन, प्रिंस, निक्की कुमार सिंह जी, सोनू, मिस्टर अर्जुन, गौतम, महिपाल, पूजा कुमारी, कार्तिक जी, बहुत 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 स्वागत है आप सभी लोग का अनअकैडमी के इस प्लेटफॉर्म पे। शिवांग तिवारी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। यू आर राइट, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका पोटेशियम डाइक्रोमेट। जी हाँ, पोटेशियम डाइक्रोमेट। यहाँ पे देखिए क्या है, जो भी शराब पी के गाड़ी चलाता है, जब यातायात पुलिस उसको रोक के परीक्षण करता है तो पोटेशियम डाइक्रोमेट के साथ सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग करती है। इससे क्या होता है कि उसमें सिरके जैसी गंध आने लगती है। तो जैसे ही सिरके जैसी गंध आने लगती है, इसका मतलब ये हुआ कि भैया की गाड़ी चलाने वाला शराब पिया हुआ है। तो अब पोटेशियम डाइक्रोमेट क्या होता है, ये होता है K two C R two O seven, और सल्फ्यूरिक अम्ल आपको पता है H two S O four, इसी का प्रयोग करती है। इसके प्रयोग से सिरके जैसा गंध आने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 23 का बताइए, Anglo Nubian is a breed of, Anglo Nubian किसका नस्ल है बताना है आप सभी लोग को, बताइए फटाफट। एंग्लो न्यूबियन किसका, किसका ब्रीड है? यस यू आर राइट, ये है आपका बकरी का एक ब्रीड है जी। एंग्लो न्यूबियन कहाँ का है, अगर ये आपसे पूछे तो कहाँ बताएंगे? एंग्लो न्यूबियन आपका ब्रिटेन का है, ब्रिटेन की बकरी का एक नस्ल है यहाँ पे, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24, किस किस्म की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसे फसल उगाने के लिए उपयुक्त बनाया जाता है? अब बफरिंग हो रहा है, बफरिंग हो रहा है क्या? नहीं, बफरिंग नहीं होना चाहिए।
ठीक है, तो किस किस्म की? यस यू आर राइट, इसको बोलते हैं अल्काइन, क्षारीय जो मिट्टी होती है। जी हाँ, क्षारीय किस्म की मिट्टी में जिप्सम, कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग करके उसे फसल उगाने युक्त बनाते हैं। जिप्सम का फार्मूला पता है आप सभी लोगों को क्या है? देखिए सी ए एस ओ फोर और टू एच टू ओ ना, जिप्सम का फार्मूला ये है, आप याद रखेंगे। इसका प्रयोग करके उसे फसल उगाने के लिए उपयुक्त बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आप लोग शेयर करते रहिए दोस्तों। पच्चीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है? Which one of the following is a female sex hormone? Good evening to all of you, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोग का studyinhindi के इस खूबसूरत परिवार में। आप लोग सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा जो लोग भी नए होंगे। लगातार क्लासेस चल रही हैं, दिन भर क्लासेस चल रही हैं, एटलीस्ट आप कह सकते हैं इस बात को। तो सही आंसर है आपका, देखिए राइट आंसर की बात करें इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला वाला, एस्ट्रोजन। जी हाँ, first answer is the right answer. मैंने आपको कई बार बताया है, हाँ, फीमेल माइनस हो गया आपका एस्ट्रोजन, प्लस हो गया आपका एंड्रोजन, ठीक है, एंड्रोजन याद रखेंगे। देखिए लिंग हार्मोन से क्या होता है, पेशियाँ, हड्डियाँ, बाह्य लिंग, बालों का आना, उनके आचरण, इसमें नियंत्रण होता है यहाँ पे, ठीक है। इस तरह जो नर हार्मोन्स होते हैं वो आपके होते हैं एंड्रो, ये आप याद रखना, एंड्रो होते हैं, और जो मादा होते हैं वो होते हैं एस्ट्रो, एस्ट्रोजेंस होते हैं ना, इनके जो हार्मोन्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, याद रखेंगे। ये बताइए क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर बताइए आप लोग कि लेबर हु डू हार्ड, हाँ, manual labour develop thick skin on their palms has sole due to, कठोर परिश्रम श्रम करने वाले श्रमिकों के हथेलियों की तलवी मोटी हो जाने का रीजन क्या होता है, बताइए क्या हो जाता है भाई? हाँ बताएंगे सभी लोग, पूजा कुमारी, मुकेश, आरती जी, मुकेश, हाँ सही है। यहाँ पे देखिए इनमें से सभी, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा वाला, इनमें से सभी। मोटी बाह्य त्वचा, मोटी चर्म, मोटा और रक्त उत्तक, सभी चीज़ें उनकी बहुत मोटी है इसलिए। Ritesh Saini, I am new subscriber, बहुत बहुत स्वागत है रितेश जी आपका। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 27, आंत्र ज्वर किसके कारण होता है, बताना है आपको। आंत्र ज्वर किसके कारण होता है, जो टाइफाइड होता है, मैं बहुत अच्छे से बताऊंगा इसके बारे में, आप लोग पहले आंसर बताइए। आंत्र ज्वर, जी सही आंसर है आपका, ये बैक्टीरिया कारण होता है, जीवाणु के कारण होता है आंत्र ज्वर ना। क्या ये किस जीवाणु से होता है, तो ये आप याद रखिएगा, उसका नाम है साल्मोनेला टाइफोसा। साल्मोनेला टाइफोसा, यही वो बैक्टीरिया है जिसकी वजह से आपका टाइफाइड हो जाता है आपको, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग विश्वव्यापी आदत यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहलाता है, मतलब सबसे ले सकते हैं भाई साहब, कौन है वो, कौन से, हाँ कौन सा रक्त समूह है जी बताइए। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का studyinhindi के इस परिवार में।
जी बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोग का। क्या होगा इसका right answer? Yes you are right, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा A B, A B is the right answer, ठीक है। हाँ, ए बी जो सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता होते हैं इनमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है, इस वजह से ये किसी से भी रक्त ले सकते हैं, किसी से भी ये ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये बताइए शलाकाकार जीवाणु रॉड शेप्ड बैक्टीरिया को कहा जाता है। क्लास अभी काफ़ी चलेगी, अभी सौ क्वेश्चन है टोटल, करने के लिए सौ क्वेश्चन है। देखिए रात में कभी कभी नेटवर्क चला जाता है, अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो आपको लगातार क्लासेस मिलेंगी, टेंशन नहीं लेना है आपको, ठीक है। शलाकाकार जीवाणु रॉड शेप बैक्टीरिया को क्या कहा जाता है? यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बैसिलस। दोस्तों आप सभी लोग वीडियो को एक शेयर कर दीजिए, एक शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए जितने लोग लाइक नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर क्या होगा, बैसिलस। एक क्वेश्चन और देखिए अगला जो हमारा है, स्पंज, स्पंज क्या होता है? <coughs> सॉरी, स्पंज क्या होता है? जी सही आंसर है इसका, यू आर राइट, ये एक पशु होता है। स्पंज देखिए एक आपका समुद्री पशु होता है जो कि संघ पेरीफेरा में आता है। किस में आता है? संघ पोरीफेरा, ठीक है, संघ पोरीफेरा में आता है, ये एक पशु होता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ऐसे युगल जिनका रुधिर वर्ग ए और बी के बच्चे निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग पाया जाता है? मतलब जो कपल है इसका एक का ए है एक का बी है, तो उसमें कौन सा रुधिर वर्ग उनके बच्चों में पाया जाएगा? जी यू आर राइट, यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा A B A B and O, ये चारों के चारों हो जाएंगे। यहाँ पे उनके बच्चों में जो रुधिर वर्ग पाया जाएगा वो चारों के चारों पाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। हाँ साढ़े दस से साढ़े ग्यारह तक क्लास चलेगी, साढ़े दस से साढ़े ग्यारह चलेगी, हाँ लेकिन पौने ग्यारह तक, पौने बारह बजे तक क्लास चलाऊंगा मैं। अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं आपके लिए, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी को छोड़िएगा मत यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से उत्पन्न होता है, बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा रोग दोस्तों वायरस, वायरस से उत्पन्न होता है? जी आप सभी लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक लाइक कर दीजिएगा अगर पसंद आता है तो, नहीं तो कोई बात नहीं। जी हाँ, तो यस यू आर राइट, यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला हो जाएगा, ये है पोलियो माइलेटाइस। ये रोग देखिए विषाणु से फैलता है, ठीक है, फिल्टरेबल वायरस के कारण फैलता है। मलेरिया रोग की बात करें हम, ये जो हमारा मलेरिया है ये प्लाडो, जो कि प्लाजोडियम नामक परजीवी से होता है। कुकुर खांसी बैक्टीरिया जनित रोग है। और जो हमारा दाद है यहाँ पे ये एक नामक कवक है ट्राइकोनोफाइट्रॉन, ठीक है, इसका नाम है ट्राइकोन, ट्राइकोफाइट्रान, ठीक है, ट्राइकोफाइट्रान करके एक फंगस है, उसकी वजह से हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, रोगजनित जीवाणु निस्सारित करते हैं, क्या करते हैं भाई? इन सभी में से बताना है आपको, रोगजनित जीवाणु क्या करते हैं? जी सही कहा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर वो एंटीजन क्रिएट करते हैं, फिर निस्सारित करते हैं जो एंटीजन करते हैं। इस क्वेश्चन का पहला आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा एंटीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, इसका आंसर बताएंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर आप सभी से चाहिए मुझे। पार्किंसन, पार्किंसन रोग के इलाज में विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए निम्नोक्त में से किसे नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया? आप लोग को पता है। आ, राजू जी बोल रहे हैं भाई मुंबई में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, यहाँ पे भी मौसम थोड़ा अच्छा है बट फिर भी मुझे स्वेटिंग हो रही है। जी सही है, आर्विद कार्लसन। आप सभी लोग जानते हैं आर्विद कार्लसन को? आर्विद कार्लसन को जानते हैं। देखिए इनको जो कि पार्किंसन रोग के इलाज के लिए, पार्किंसन किसी को पता है क्या होता है? पार्किंसन क्या होता है? देखिए ये जो बीमारी होती है अक्सर साठ वर्ष के बाद होती है ना। इसमें क्या होता है, आपके शरीर के पार्ट्स हिलने लगते हैं, कभी हाथ हिलने लगेगा, कभी सर हिलने लगेगा। यहाँ पे इसमें क्या होता है, देखिए डोपामीन नाम का एक केमिकल होता है, इसकी कमी से ये मस्तिष्क में, ये पार्किंसन रोग का संबंध देखिए सीधा दिमाग से है, आपके मस्तिष्क से है। तो जो डोपामिन नाम का केमिकल होता है वो इसकी कमी हो जाती है आपके दिमाग में, इसकी वजह से आपका हाथ पैर कुछ ना कुछ आपका कंटिन्यू हिलता रहता है दोस्तों, ठीक है। ये है पार्किंसन, इसके लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था इनको। अगला क्वेश्चन देखिए, who is discovered cholera germ? हैजा के जो, जो कि रोगाणुओं के खोज किसने किया था? इन सभी में से आंसर बताएंगे आप लोग। हैजा के रोगाणुओं की खोज किसने किया था? दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो। जी हाँ, लाइक किया है आ, प्रिंसी यादव जी ने, फिर भी मेरा नाम आ, गलत बोला। अरे नहीं, ऐसा बात नहीं है, ठीक है। अच्छा आप लेट हो गए, मनीष जी लेट हो गए, सही है। इसका राइट आंसर क्या होगा? रॉबर्ट कोच। पहला वाला आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, Robert Koch is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि मधुमेह रोगियों द्वारा प्रयोग में लाने वाला स्वीटेक्स कितनी ऊर्जा होती है? स्वीटेक्स में कितनी ऊर्जा होती है बताइए। सभी लोगों के आंसर आने चाहिए भाई, फटाफट आंसर करिए आप लोग। दोस्तों हाँ सही है, जो लोग भी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे फटाफट। राइट आंसर इसमें होता है देखिए शून्य कैलोरी, जीरो कैलोरी। ऑप्शन नंबर चौथा वाला हमारा बिल्कुल सही आएगा। कितनी कैलोरी दोस्तों? Zero calorie. स्वीटेक्स क्या होता है? एक तरीके से मीठा करने के लिए होता है ना, चीज़ों को मीठा करने के लिए होता है। आपने देखा होगा बिपाशा बसु वाला ऐड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है, सेक्स हार्मोन का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? Who discover sex hormones? मैं लेट हूँ रविंद्र जी, कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट आ जाइए, ज्वाइन कर लीजिए क्लास को। और जो लोग भी नए होंगे सब्सक्राइब करके भाई वो छोटू जो घंटा होता है उसको जरूर दबाना, क्योंकि तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा देखिए यूजीन स्टेनैक। हाँ सही कहा, सेक्स इस हार्मोन का सबसे पहले पता किसने लगाया था? यूजीन स्टेनैक लगाया था। मैंने आपको बताया था जैसे मूछों का आना, बाल, मतलब वही हमारे मौन आचरण जो होते हैं उस पर नियंत्रण होता है, ये सभी सेक्स हार्मोन्स हैं। मानव जो मेल में पाया जाता है वो एंड्रोजन होता है और जो फीमेल में पाया जाता है वो एस्ट्रोजन होता है। मैंने भी कुछ देर पहले आपको बताया था ये बात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number thirty eight, what are the basic unit for the from which human spare parts can be created? किस मूल इकाइयों द्वारा मानव के अतिरिक्त भाग तैयार किए जाते हैं? इन सभी ऑप्शन में से बताइए कौन सा आंसर होगा। जी दोस्तों बताएंगे आप सभी लोग।
यू आर राइट, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दूसरा वाला हो जाएगा, स्टेम कोशिकाएं। जी हाँ, स्टेम कोशिकाएं मानव के अतिरिक्त भाव तैयार किए जा सकते हैं। स्टेम सेल चिकित्सा का तात्पर्य है उस चिकित्सा है जिसमें स्टेम कोशिकाओं द्वारा रोग का उपचार किया जाता है। इसके लिए मनुष्य मुख्य रूप से कोशिका प्रत्यारोपण तकनीक का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। हरिकेश मीना जी ने सब्सक्राइब किया, बहुत बहुत स्वागत है हरिकेश मीना जी। सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके भाई बेल आइकन दबा लेना, घंटा दबा लेना, लगातार क्लासेस आपको मिलती रहेंगी। जी बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है? थर्टी नाइन। आसंजित हाँ देखिए, आसंजित श्लेष भाव क्षारीय पदार्थ द्वारा आमाशय के भीतर आवरण को ढक लेने से क्या होता है, आपको बताना है। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए इसमें क्या होता है, श्लेष्मा पर पेप्सिन का प्रभाव होने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौथा, मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र में कड़ुआहट की संवेदना होती है? बताइए, मनुष्य के किस जीभ के किस क्षेत्र में कड़ुआहट की संभावना होती है? आज मेरा ब्रेकअप हो गया, पुरुषोत्तम जी कह रहे हैं। अरे पुरुषोत्तम जी कैसे कैसे ब्रेकअप हो गया भाई? अरे मना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ब्रेकअप हो गया तो। हाँ चाहत गुप्ता, ओके ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, हाँ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा पिछला भाग। देखिए मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं, ये आपका हो गया जीभ, आगे वाले भाग में आपको मीठा समझ में आता है, ठीक है, पीछे वाला जो भाग होता है इसमें आपको कड़वा समझ में आता है, और जो ये साइड साइड वाले भाग होते हैं इसमें आपको खट्टा समझ में आता है, ठीक है। ये तीन चीज़ें हैं, आप याद रखेंगे इस चीज़ को, याद इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए आपका क्या है, निम्नोक्त रुधिर कोशिकाओं में कौन सी रक्त स्कंदन कोएगुलेशन के लिए अनिवार्य है? रक्त स्कंदन के लिए कौन सा अनिवार्य है बताइए। जितने भी लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाते चलिए, आप लोग अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट। जी यहाँ पे देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला वाला, प्लेटलेट पट्टिकाणु जिसको हम लोग बोलते हैं ना, पट्टिकाणु, जो कि ब्लड क्लॉटिंग बनने में मदद करता है। जेली, जैसे आपको चोट लग जाता है, सर को आज लग रहा है कि सर्दी हो चुका है क्या? हाँ थोड़ा बहुत सर्दी हो गया है यहाँ पे, मना लिए तो नहीं, अच्छा <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी टू, बयालीसवां, प्रथम वियुक्त प्रतिजैविक एंटीबायोटिक कौन सा है? इस इन सभी में से नाम बताइए आप सभी लोग। प्रथम जो एंटीबायोटिक है जी बताएंगे चाहत गुप्ता, धनंजय कुमार, मोनिका शर्मा, यूके कुमार, ईश्वर सिंह, राम बाबू, पूजा आ, पूजा कुमारी, हरिकेश मीना जी, अरुण गुप्ता जी, सन संजीत संजीत कुमार, संतोष कुमार, आरिफ खान, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोग दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करते चलिएगा। उषा सैनी, हाँ निशु जी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा देखिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा वाला पेनिसिलिन, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। जी हाँ सही हो जाएगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नेक्स्ट आपका, विषाणु वायरस क्या होता है? जी हाँ विषाणु वायरस क्या होता है जी बताइए, सभी लोगों के आंसर नहीं आ रहे भाई, फटाफट आंसर करिए आप लोग। विषाणु वायरस क्या होता है? सही कहा, यहाँ पे option first is the right answer. Protein और लिपिड होता है जो वायरस होता है दोस्तों, हाँ जो प्रोटीन एंड लिपिड होता है जो वायरस होता है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी फोर, चौवालीसवां क्वेश्चन देखिए, अवटु थायराइड ग्रंथि कम आ, काम करने का रीजन क्या होता है? जो थायराइड ग्रंथि है जिसको हम अवटु ग्रंथि बोलते हैं, जी बताएंगे। सही है, आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर जो होगा वो होगा आयोडीन की कमी। देखिए मैंने आपको बताया था थायराइड ग्रंथि जो कि का अंतःस्राव हार्मोन जो कि थायरॉक्सिन या फिर ट्रायोडोथाइरोन से होती है, इन दोनों हार्मोन्स में आयोडीन की अधिक मात्रा रहता है। आयोडीन की कमी से जो थायराइड ग्रंथि कम काम करने लगती है और आपको घेंघा रोग भी होता है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर बताएंगे आप लोग। निम्न में से कौन सा केवल स्त्रियों में पाया जाता है? Which one of the following is found in only women? इन सभी का ऑप्शन बताएंगे, सभी में से ऑप्शन देख के बताएंगे। सौरभ, सुभी, मनमोहक जी, सभी लोग के आंसर आ रहे हैं। जी दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ठोक दीजिए अभी के अभी सभी लोग। पहले लाइक कीजिए सभी लोग, फटाफट एक एक लाइक करके बताइए कि नहीं सर वीडियो पसंद आ रहा है, कंटिन्यू रखिए इसको। यू आर राइट, ओवरी जो अंडाशय है वो केवल और केवल महिलाओं में होता है, पुरुषों में नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 46, 46 देखिए क्या है, which one of the following is not function of kidney. इन सभी में से बताना है कि किडनी का कौन सा काम नहीं है। जी बताइए किडनी का कौन सा काम नहीं है। किडनी का काम वैसे मैं बता दूं आपको, नॉर्मली किडनी क्या करता है, जितने भी अप उपापचयी या फिर अपशिष्ट पदार्थ हैं उनको बाहर निकाल देता है। हमारा जो पीएच है उसका नियंत्रण करता है, परासरणी दाब है उसका नियंत्रण करता है यहाँ पे, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो इसमें से कौन सा आंसर सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर देखिए तीसरा वाला, प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज, प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन नहीं करता है जो हमारा किडनी है ना, गुर्दा आ, जो है यहाँ पे, हाँ ये है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्क या फिर गुर्दा जिसको हम लोग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? Water in plants is transported by, भैया पानी कौन पहुंचाता है? हाँ बताइए, पानी कौन पहुंचाता है? जी बताएंगे। हाँ बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं बायोलॉजी के, आप लोग भी थोड़ा साथ दीजिए, थोड़ा सहयोग कीजिए। मैं तो लगातार आप लोग के लिए दिन रात लगा हूँ, आप लोग भी वीडियो को लाइक और शेयर करके थोड़ा सा सपोर्ट करिए। जी xylem is the right answer. Xylem देखिए पानी और खनिज लवण को जड़ से पौधों के भागों तक पहुंचाता है और जाइलम एक तरीके से पौधों को दृढ़ता देता है, ठीक है। फ्लोएम पता है, जैसे कि स्विगी और जोमेटो आ गया है भैया, तो फ्लोएम जब खाना रेडी हो जाता है तो पेड़ पौधों के विभिन्न भागों तक भोजन को पहुंचाने का काम कौन करता है? फ्लोएम करता है, मतलब ये दूसरा वाला ऑप्शन। और पानी और खनिज लवणों को पहुंचाता है देखिए यहाँ पे जाइलम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका 48 का आंसर बताएंगे आप लोग। निम्नलिखित में से वे रक्त कणिकाएं कौन सी हैं जो रोगों को प्रतिरोध करने में सहायता करती हैं? इन सभी ऑप्शन से बताइए। जी बताइए कौन सा आंसर होगा। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब परिवार में, studyinhindi में। सर आपकी आ, सर आपका <laughs> क्लास भी है, सॉरी मैं समझा नहीं।
<coughs> सॉरी, यू आर राइट, यहाँ पे होगा देखिए श्वेत कणिकाएं, डब्ल्यू बी सी जिसको हम लोग बोलते हैं, डब्ल्यू बी सी। इसके बारे में भी मैं थोड़ा सा बता दूं आपको। देखिए डब्ल्यू बी सी, एक तरीके से आ, जो हमारा श्वेत रक्त कणिकाएँ, सफ़ेद जो कणिकाएँ होती हैं, विशेष रोधी कणिकाएँ होती हैं, इनका कार्य पता है क्या होता है? जो शरीर में किसी भी संक्रमित, जहाँ पे भी आपके बॉडी में कहीं संक्रमण होता है, उस संक्रमण स्थल पर यह पहुँचता है डब्ल्यू बी सी, और जो भी हानिकारक बैक्टीरिया या फिर जो वायरस होते हैं, जो फंगस होते हैं, उनको खा लेता है और शरीर को संक्रमण से बचाता है। तो ये इसलिए डब्ल्यू बी सी इंपॉर्टेंट है। ये हमसे पूछता है भैया कि डब्ल्यू बी सी का जीवन काल कितना होता है, तो भैया बस तीन से चार दिन का जीवन काल होता है डब्ल्यू बी सी का। और अगर आर बी सी का पूछेगा जो कि लाल रक्त कणिकाएँ होती है, तो ये आपका एक सौ बीस दिन तक का इसका जीवन काल होता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू बी सी, आपके सभी जितने भी रोग हैं उनके बैक्टीरिया वायरस को खा जाता है और खा के आपकी सुरक्षा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का आंसर बताएंगे आप लोग। जी बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का STUDYINHINDI के इस खूबसूरत परिवार में। जितने भी लोग नए हैं दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे मोटिवेशन के लिए, कुछ और नहीं चाहिए दोस्तों, बस एक मोटिवेशन के लिए चाहिए। हाँ देखिए क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन वह ग्रंथि है जो कि शरीर के ताप स्थायी रखती है? तो मैंने आपको बताया था ना जी, बताए, हाँ बताइए क्या होगा राइट आंसर यहाँ पे। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका हाइपोथैलेमस ग्रंथि ना। हाइपोथैलेमस ग्रंथि जो कि शरीर के ताप का नियंत्रण करती है और शरीर के ताप को स्थायी रखती है। जी सही है। आ, देसी पिलो आ, सर खांसी बंद हो जाएगा। अच्छा देसी, देसी का इंतजाम करना पड़ेगा, बाहर निकलना पड़ेगा रात में देसी पीने के लिए। पचासवां क्वेश्चन बताइए, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? मतलब पेड़ पौधे की कोशिका और पशुओं की कोशिकाओं में अंतर पाया जाता है। आइडिया वैसे सही दिया है आपने, देसी पीलू मतलब मम्मी से मार खाना है कि मम्मी एंट्री ना करने देना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा जी chloroplast is the right answer. आप लोग भी अच्छा आइडिया देते हैं, पिटने का आइडिया देते हैं आप लोग बस कि नहीं देसी पील के आइए फिर आप लोग को पढ़ाना स्टार्ट कर दें उसी में हम। जी सही है, इसको इसका राइट आंसर देखिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सा पाचन एंजाइम नहीं है? बताना है आपको। सभी लोगों के कमेंट नहीं आ रहे भाई, क्यों नहीं आ रहे? हाँ सभी लोग के आंसर आने चाहिए, फटाफट बताइए आप लोग के आंसर। सर वीडियो को दोबारा कैसे देखें? आ, प्रिंसी यादव जी वीडियो खत्म हो जाएगा तो देखिए, नहीं लास्ट में मैं दोहरवा दूंगा फिर से, टेंशन मत लीजिए, मैं फिर से रिपीट कर दूंगा स्टार्टिंग कुछ क्वेश्चन अगर आप लेट हैं तो, एटलीस्ट बीस क्वेश्चन तो कर दूंगा। हाँ चलिए लाइक कर दिया, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं। Yes you are right, insulin is the right answer. जी हाँ यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, इंसुलिन। ठीक है, देखिए यहाँ पे बात करूँ अगर पेप्सिन है, रेनिन है और एमिलाप्सिन, ये सब क्या है, तीनों ये सब क्या है, पाचक एंजाइम है। जबकि इंसुलिन एक हार्मोन होता है। इंसुलिन क्या होता है, हार्मोन होता है ना। तो इंसुलिन का उत्पादन अग्नाशय के स्थिर लैंगिक हैंस लैंगरहैंस की दीपिकाओं मतलब आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की बीटा कोशिकाओं द्वारा होता है।
यह रुधिर में शर्करा का निगमन करता है, ठीक है। तो इंसुलिन क्या है, हार्मोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, निम्नलिखित में से किस खाद्य फसल में प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आप सभी लोगों से आंसर चाहिए। दोस्तों आप सभी लोग मतलब क्या चाहते क्या हैं बताइए, मतलब अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया आप लोग को, मतलब शर्म भी नहीं आता है कि सर इतना मेहनत करें एक आध को लाइक ही कर दें यार, एक आध दो ठो लाइक ही ठोक दें कम से कम, ठीक है। वीडियो रुक रही है नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मजाक कर रहा हूँ, आप लोग को सही लगेगा तभी कीजिएगा। देखिए यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे राइट आंसर है देखिए ऑप्शन नंबर दूसरा वाला सोयाबीन। जी हाँ, सोयाबीन सर्वाधिक मात्रा में देखिए सोयाबीन पाया जाता है, इसमें प्रोटीन 40% के आसपास, लगभग 40% आपका यहाँ पे क्या पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है। दलहनी फसल है, दलहनी एवं तिलहनी फसल है। इसमें वसा फैट की बात करें तो 20 से लेकर 23% तक आपका फैट पाया जाता है। इसके अलावा 30% तक इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। तो ये मैं आपको बता दिया। एक क्वेश्चन और मैं बता दूं आपको इसके बारे में। देखिए एमपी मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन होता है और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं और हाँ कमलनाथ यहाँ के करेंटली चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है। और अभी देखिए एक परिवर्तन हुआ है, दो परिवर्तन हुए हैं यहाँ पे। आनंदीबेन पटेल, आप लोगों ने नाम सुना होगा, ये पहले छत्तीसगढ़ की भी मतलब अतिरिक्त अतिरिक्त प्रभार था, गवर्नर थी, बट ये अब राम नाइक को हट गए हैं, उत्तर प्रदेश की ये गवर्नर हो गई हैं और छत्तीसगढ़ में अनुसुईया आ गई हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा इस बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 53, हमने कर दिया लाइक रवि जलालपुर जी। चलिए बताइए, क्वेश्चन का आंसर बताएंगे आप सभी लोग। निमोनिया का नया रूप सार्स निम्नलिखित में से किस देश से शुरू हुआ? सार्स का फुल फॉर्म पता है आप लोग को? S A R S, SARS. चलिए मैं बता देता हूँ आप लोग को सार्स क्या होता है। सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम होता है यहाँ पे, जो कि फेफड़ों वाला रोग होता है, ठीक है। तो जी यस you are right, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा चाइना, जो कि देखिए निमोनिया का विकसित रूप जो सार्स है वो चाइना से शुरू हुआ। इस रोग में बहुत तेज़ से ठंड लग के आपको बुखार आ जाता है। तो सार्स का अगर फुल फॉर्म कभी भी पूछेगा, ये जो हमारा एस ए आर एस है सार्स, तो आप क्या बताएंगे? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, ये क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर 54, मानव में कशेरुकों की कुल संख्या कितनी होती है बताइए। देखिए बहुत सारे लोग दोस्तों नए होंगे जो वो सब्सक्राइब करने के साथ साथ एक छोटे से घंटे को ज़रूर दबा लीजिएगा, क्योंकि भैया नोटिफिकेशन इसी से आप लोगों को मिलेगा। मैं तो क्लासेस डेली ला रहा हूँ, कम से कम 3 से 4 क्लासेस डेली बेसिस पे आपको मिल रही हैं, तो अगर आप लोग घंटा नहीं दबाएंगे तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा यहाँ पे। कोई दिक्कत नहीं अमर जी, मैं फिर से रिपीट कर दूंगा। तो मानव कशेरुकों की कुल संख्या दोस्तों कितनी होती है? यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा वाला 33। मानव में कशेरुकियों की संख्या कितनी होती है? देखिए कशेरुकी दंड मतलब जो हमारा बैक पे है पीछे, उसमें तेईस तैंतीस कशेरुकियों से मिलकर बना होता है। ये एकदम हमारे मतलब पीठ के नीचे से शुरू होकर हमारे एकदम सिर के पास तक आता है ना।
जो मोटी छड़ के समान एक अस्थि पाई जाती है, उसी को हम लोग बोलते हैं क्या? इसको हम लोग बोलते हैं, जी हाँ, वर्टेब्रल कॉलम बोलते हैं। वर्टेब्रल कॉलम मतलब आपका कशेरुकी दंड, ठीक है। विनय कुमार जी ने सब्सक्राइब किया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका Study Hindi परिवार में। तो 33 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका है 55, BCG vaccination is to be given to a new born child. Gaurav Chauhan ने सब्सक्राइब किया, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आ, राजेश जी ने सब्सक्राइब किया, राजेश सुमन जी बहुत बहुत स्वागत है राजेश जी। सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए अभी के अभी, जितने भी लोग नए हैं यहाँ पे। नवजात शिशु को बीसीजी का टीका कब लगाना चाहिए? <coughs> इंपॉर्टेंट <coughs> सॉरी सर, हमने लाइक कर दिया है शिवम जी, बहुत बहुत धन्यवाद शिवम जी। हाँ, आप लोग का प्यार इसी तरह बना रहेगा तो मैं कभी रुकूंगा नहीं। हाँ तो देखिए सही है आपका, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। बीसीजी के फुल फॉर्म पहले आपको पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन, ठीक है। इसका टीका जो कि तपेदिक, जिसको बोलते हैं हम लोग टीबी, जिसको बोलते हैं हम लोग क्षमा रोग के बचाव के लिए शिशु के जन्म के तुरंत बाद लगाया जाना चाहिए, ठीक है। शिक्षा शर्मा, शिखा शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत है आपका Study Hindi परिवार में। संदीप नायक जी बहुत बहुत स्वागत है आपका भी Study Hindi परिवार में। सब लोग सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट। आपका नाम मैं डिस्प्ले पे देख पा रहा हूँ। जन्म के 48 घं-, <clears throat> घंटे के अंदर लगाना जाना चाहिए, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। बीसीजी का टीका लगता है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 बताइए। घोड़े और गधे से, अ, जानवर की संकर जाति को क्या कहते हैं? संदीप कुमार जी बहुत बहुत स्वागत है आपका Study Hindi फैमिली में, welcome to Study Hindi family. Pawan ji ने लाइक कर दिया है, thank you so much Pawan ji. Sir आप बहुत मेहनत करते हैं। पांडे जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप लोग के लिए कुछ भी करना है, मैंने आपको बोला था जब तक एग्जाम नहीं आएगा तब तक मैं घंटी दबा दिए हैं। अ, सोनल जी बोल रही हैं हाँ, तब तक मैं क्लासेज लाता रहूँगा और लाता रहूँगा, इसमें मैं रुकूंगा नहीं जी। नवदीप जी बहुत बहुत स्वागत है। यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा खच्चर। अच्छा कोल्ट नहीं होगा, म्यूल होगा, M U L E mule होगा, खच्चर होगा जी। नेहा कश्यप बहुत बहुत स्वागत है अनअकैडमी, सॉरी मैं, मैं एक्चुअली मैं अनअकैडमी पे भी पढ़ाता हूँ, टॉप एजुकेटर हूँ मैं अनअकैडमी पे। आप सभी लोग को मेरा नाम पता है कि नहीं? अगर नाम नहीं पता है तो मैं बता दूँ, my name is Om Jaiswal, J A I S W A L Jaiswal. नीचे आपको फेसबुक इंस्टाग्राम का लिंक है, आप वहाँ से मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 56, uh, 57, which among the following living being has respiratory organ but does not have brain. निम्नलिखित में से वो कौन सा प्राणी है जिसका स्नायु तंत्र तो होता है परंतु उसकी मस्तिष्क नहीं होती है, वो कौन सा बताइए। प्रदीप कुशवाहा जी ने सब्सक्राइब किया, बहुत बहुत धन्यवाद प्रदीप जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Study Hindi परिवार में, तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। यस यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका स्टारफिश। स्टारफिश के पास देखिए क्या होता है, स्टारफिश जो होता है, हाँ अंतरा स्पीजी होता है एक तरीके से, इसके पास स्नायु तंत्र तो होते हैं बट इसके पास दिमाग नहीं होता है जी, इसके पास क्या नहीं होता है, इसके पास, इसके पास मस्तिष्क नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 58 बताइए, आ, इस रक्त स्कंदन में सहायक विटामिन कौन सा था? मैंने कईयों बार बताया है, अगर आप लोग नहीं बताएंगे तो आप लोगों से दुश्मनी होगी मेरी, अब बता रहा हूँ मैं, मैंने कम से कम दसों बार ये क्वेश्चन का आंसर बताया है। चलिए बताइए तो आंसर सब लोग, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे।
आप लोगों के कमेंट नहीं आते हैं, सबसे बड़ी बड़ी बात यह है। आप लोग सभी लोगों ने अभी वीडियो को लाइक नहीं किया, ये भी बहुत गंदी बात है आप लोगों की। स्मार्ट सुशील जी बहुत बहुत स्वागत है। यू आर राइट, यहाँ पे देखिए विटामिन के, जी हाँ विटामिन के का रासायनिक नाम कोई बता सकता है? एनीवन जो बता दे रासायनिक नाम विटामिन के का। विटामिन के देखिए होता क्या है रक्त स्कंदन, मैंने पहले ये बता दूं, कभी भी आपके बॉडी में कहीं भी चोट लग गया मान लीजिए, वहाँ से लगातार खून बहता रहता है, बहता रहता है, बहता रहता है, रुकता ही नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपका ब्लड क्लॉटिंग नहीं हो पा रहा है, रक्त का रक्त को रूप जेली के रूप में नहीं बन पा रहा है, इसका मतलब आपके बॉडी में विटामिन के की कमी है यहाँ पे। इसको, इसका रासायनिक नाम दोस्तों क्या होता है? हाँ, विटामिन के का फिलोक्विनोन, ये आप याद रखेंगे, फिलोक्विनोन, ठीक है, क्विलोन, फीलो, यहाँ पे मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, फिलोक्विनोन याद रखेंगे, इसका रासायनिक नाम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आपका 59 <clears throat> जी 59 का आंसर बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा घटक मूत्र में अपसमान घटक है यहाँ पे? जी बताइए। कार्तिक जयप्रकाश जी, मंजीत ओझा, रवि जलालपुर, शेमी बिंग्स जी, unknown boy Yash, okay, Deepak ji, Pankaj Om Prakash ji, हाँ चलिए सही है, आप सभी लोग के आंसर्स आ रहे हैं, सही आंसर आ रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा देखिए कीटोन निकाय। आपको मैं बताऊंगा कुछ कीटोन निकाय के बारे में, आप लोग को पता होगा जहाँ तक मुझे उम्मीद है। देखिए मूत्र का अपसमान घटक होता है कीटोन निकाय। मूत्र में हमको कौन सा तत्व पाया जाता है, कोई बता सकता है? कमेंट करके बताइए, मूत्र में कौन सा तत्व पाया जाता है। यस, यहाँ पे जो राइट आंसर होगा देखिए यूरिया का नाम सुना है आप लोगों ने, यूरिया मूत्र में पाया जाता है। यूरिया का फॉर्मूला भी मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए क्या है, इसी से मैं बता दूंगा आपको। इसका फॉर्मूला है आपका H two N C O N H two, ये आपका यूरिया का फार्मूला होता है। अब इसमें सी ओ टू यही आपका कीटोन निकाय का समूह है, मतलब ये कैसे बनेगा ये दिखा दूँ आपको। ये देखिए इस तरीके का ये बॉन्ड बनता है, यही आपका कीटोन निकाय है ना। तो ऑप्शन नंबर चौथा हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का आंसर बताएंगे आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका प्रतिरक्षी पैदा करती है? जी राहुल जी, दीपक जी, मनदीप, सही आंसर है आप सभी लोग का। आप सभी लोग अगर चैनल पर नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन होगा उसको दबा के काला कर दीजिए और छोटू सा घंटी दिखेगा, इसको दबा के एक तरीके से घंटा बजा लीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन जब भी मैं क्लास में आऊँगा, लाइव लाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वैसे डेली क्लासेस तीन चार मिल रही हैं आपको। राइट आंसर आपका लिम्फोसाइट होगा, लसिका कोशिकाएं, जो कि क्या होता है इसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। लसिका कोशिकाएं देखिए एक रंगहीन द्रव होता है जो कि लाल रुधिर कणिकाओं और प्लेटलेट में नहीं होती है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। ये जीवाणुओं का भक्षण करके उसे नष्ट करके संक्रमण से हमारी रक्षा करता है यहाँ पे, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज़ को, लिम्फोसाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number sixty one, the vitamin which help is clotting of blood, रक्त के स्कंदन में मदद करने वाला विटामिन क्या है? अभी मैंने बताया है, अगर आप लोग नहीं बताएंगे तो समझ लीजिए बुरा होगा सभी लोगों का। जी बताइए फटाफट।
फटाफट बताइए। You are right, vitamin K. मैंने अभी बताया था फिलोक्विनोन जिसका रासायनिक नाम होता है, ठीक है, ये मानव शरीर में ब्लड क्लॉटिंग, रक्त का थक्का बनने में मदद करता है। इसकी कमी हो जाएगी, कभी भी आपको चोट लगेगा, खून बंदी नहीं होगा, लगातार खून निकलता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 62 का आंसर बताइए। बहुत अच्छ-, अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल कणिकाओं में क्या परिवर्तन होता है ना? At a very high altitude red blood corpuscles is in the human body will be, क्या होता है वहाँ पे, उसमें परिवर्तन क्या होता है? जी सही कहा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा इंक्रीज, उन मतलब इंक्रीज इन साइज, उनका आकार बढ़ जाता है। जब भी हम बहुत अधिक ऊंचाई पे होते हैं तो आरबीसी मतलब हमारी जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं जिनका जीवन काल 120 दिन का होता है, हाँ, इनके आकार में परिवर्तन देखा जाता है, इनकी आकार बढ़ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 63 बताइए आप लोग आंसर इसका। डार्विन फिंचिज का प्रयोग किस समूह के लिए किया जाता है? डार्विन फिंचिज का, हाँ, किस समूह के लिए किया जाता है? दोस्तों आप सभी लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, एटलीस्ट अगर अच्छा लगता है तो सभी लोगों से मैं बस यही निवेदन करता हूं कि आप लोग लाइक करके बता दिया करो कि इतने लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है, और मैं उन लोगों के लिए ही स्पेशली वीडियो लाऊंगा जो लोग वीडियो लाइक करते हैं। जी सही कहा, यहाँ पे राइट आंसर होगा बर्ड, पक्षियों का। देखिए डार्विन एक द्वीप था, उसका नाम मैं बता दे रहा हूँ आपको, ये है आपका गैलेपैगो। गैलेपैगो द्वीप समूह के जंतुओं का उन्होंने अध्ययन किया था। इसमें उन्होंने एक प्रकार की चिड़ियाँ जो कि डार्विन की फिंचिज की मिलती जुलते किस्में देखी दी थी। तो डार्विन की फिंचिज एक भौगोलिक वितरण का प्रमाण है। तो ऑप्शन नंबर तीसरा वाला इसका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रतन राणा जी बहुत बहुत स्वागत है, आपने अभी सब्सक्राइब किया, मैंने देखा। जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में को, कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? The tissues in man where no cell division occur after birth is. इन सभी में से बताना है आपको कौन सा आंसर होगा। सभी लोग बताएंगे कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। जी बताइए, सुनील, कमलेश, अब्दुल, शिवान जी, अंजाना जी, हेमलता, हाँ, आ, लाल जी, आसाफ अली, रवि कुमार, सही है सभी लोग आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका, हाँ, तंत्रिका कोशिका। जी तंत्रिका कोशिका is the right answer. Next question चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्सटी फाइव देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाला ऑक्सीजन का स्रोत बताइए। The source of oxygen generated during the photosynthesis is, photosynthesis के दौरान, जी बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। सभी के आंसर नहीं आ रहे भाई। Good evening to all of you, आप सभी लोगों का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं studyinhindi के इस खूबसूरत परिवार में, जहां पे लगातार लाइव क्लासेस के थ्रू मैं आपके सभी चीज़ों को प्रोवाइड करा रहा हूं। वाटर, जल, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाले ऑक्सीजन का स्रोत दोस्तों क्या होता है? तो जल होता है। मैं इसका, मुझे याद है, अगर चाहिए तो मैं आपको बता दूं। देखिए क्या क्या होता है आपका, सिक्स सी ओ टू होता है, प्लस ट्वेल्व एच टू होता है, पानी होता है। इसके बाद प्रकाश के बाद इसमें सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ एट क्रिएट होता है। इसके साथ साथ सिक्स एच टू ओ होता है और लास्ट में आपका सिक्स ओ टू ऑक्सीजन, यही आपका रिवील होता है वाटर के साथ, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 63, इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु होती है? बताएंगे आप सभी लोग। इंसुलिन में <coughs> आई एम सॉरी, कौन सी धातु होती है? जी जस्ता, सही कहा। इस क्वेश्चन का जो तीसरा वाला आंसर है आपका बिल्कुल सही जाएगा, जस्ता सही होती है दोस्तों। दोस्तों आप लोग वीडियो को शेयर क्यों नहीं कर रहे हैं, फटाफट आप लोग शेयर करते रहिए वीडियो को। यस, तीसरा वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 67 देखिए, गोल कृमि एक मानव परजीवी है जो, बताइए। <clears throat> हाँ तो बताइए गोल कृमि एक मानव परजीवी है जो क्या होता है? जी यू आर राइट, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बृहदांत्र में पाया जाता है। जो गोल कृमि होता है ना वो कहाँ पाया जाता है? बृहदांत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका 68 का बताना है आपको। निम्नलिखित में से विटामिन बी ट्वेल्व की प्रचुर मात्रा किसमें पाई जाती है? जी दोस्तों बताएंगे आप सभी लोग। आप लोग लाइक और शेयर करते रहिए अपने ग्रुप में। जय माँ अम्बे, जय हिंद, जहाँ पे भी आपका फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप हो। और सभी लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक भी नहीं किया है, जो कि बहुत गंदी बात है। सभी लोग लाइक कर दीजिए फटाफट। यस यू आर राइट, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दूध हो जाएगा। दूसरा वाला आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। विटामिन बी ट्वेल्व जो कि प्रचुर मात्रा में दोस्तों दूध में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ईईजी का प्रयोग किसका कार्य का पता, सॉरी ये ईईजी है ना, ईसीजी नहीं है। ईईजी का प्रयोग यहाँ पे देखिए ये गलत है और ये गलत है। ईईजी का प्रयोग किस कार्य का पता लगाने के लिए होता है, तो मैं आपको बताऊंगा ईईजी के बारे में। ईईजी इलेक्ट्रो इंसेप्थो इंसेप्थोलॉर्जोफी, ठीक है, मस्तिष्क के अंदर न्यूरॉन्स के बौछार, हाँ सही, इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रेन। और अगर हमारा ईसीजी होता तो हार्ट ना, फिलहाल इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका चौथा वाला होगा, अगर ये ईईजी है तो। अगर ईसीजी होता तो इसका राइट आंसर होता हार्ट, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सत्तरवां, जीरो, हाँ देखिए जीरो थैल्मिया एक हीनताजन्य रोग है, ये किसकी कमी के कारण से होता है? दोस्तों बहुत सारे लोग चैनल पर नए हैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद साथ साथ बेल आइकन छोटे से घंटे को दबाते रहिएगा, जिससे कि लगातार आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, क्लास जैसे स्टार्ट हो आपको नोटिफिकेशन फटाफट फटाक से मिल जाए। क्लियर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हाँ option number A vitamin A. <clears throat> Xerophthalmia नेत्र जो कि ड्राई आई जिसको हम लोग बोलते हैं, नेत्र में विटामिन ए या फिर रेटिनॉल की कमी हो जाती है, इस वजह से हो जाता है। यहाँ पे इसमें जो कि कॉर्निया की कोशिकाएं सूखने लगती हैं, ठीक है, जो कॉर्निया की कोशिकाएं दोस्तों वो आपकी सूखने लगती है, इस वजह से ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ए के बारे में <laughs> आपको मैंने बता दिया प्रचुर मात्रा में ये कैरेट में पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ये बताइए पाचन प्रक्रम में किससे सहायता मिलती है? पाचन प्रक्रम में किससे सहायता मिलती है? जी बताइए दोस्तों। आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, कहीं पे भी आपका ग्रुप हो जहाँ पे आपके फ्रेंड्स या मित्र रहते हैं, सभी लोग शेयर कर दीजिए, सभी लोग फटाफट। जी पाचन प्रक्रम में सहायता मिलती है दोस्तों एंजाइम से। यू आर राइट, एंजाइम का देखिए प्रमुख रूप से प्रोटीन है और एंजाइम एक कार्बनिक पदार्थ भी है, तो पाचन प्रक्रम में एंजाइम से ही सहायता मिलती है, ठीक है, याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, जल वसा और विभिन्न उपचयी अपशिष्टों का उत्सर्जन किस अंग के द्वारा होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। Which is the, which is the organ that excrete water, fat, various, हाँ, कैटाबोलिक वेस्टेज। मोनू राम जी ने सब्सक्राइब किया है, बहुत बहुत स्वागत है मोनू जी आपका Study In Hindi family में। सभी लोग जितने भी लोग नए हैं अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। सर क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ भूषा बानो जी बहुत बहुत धन्यवाद। अगला क्वेश्चन देखिए, हाँ इसका देखिए राइट आंसर होगा किडनी। मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था किडनी जो वृक्क है आपका वही जो कि सभी अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालती है। जी सही आंसर था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ध्वनि को आंखों के रूप में प्रयोग करने वाला प्राणी कौन सा है? जी बताइए। ध्वनि का, हाँ ध्वनि का आंखों में, अच्छा ठीक है ठीक है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि मैं लाइव में लव you लिख दूंगा। हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे आप लोग लिख ही रहे हैं, वैसे कौन सा छोड़ रहे हैं। सही है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे देखिए चौथा वाला चमगादड़। जी हाँ चमगादड़ is the right answer. Yes Baghel ji बहुत बहुत स्वागत है आपका Study In Hindi परिवार में। ठीक है, चमगादड़ मैंने आपको बताया था अल्ट्रासोनिक तरंगे जो छोड़ते हैं चमगादड़, जो कि बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है ना, बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती हैं, वो हमारे कानों से नहीं सुने जा सकती। तो कुत्ते और चमगादड़ दोनों लोग इसको सुन सकते हैं, इवन चमगादड़ इसका इस्तेमाल भी करते हैं। जी रिंकू प्रिया जी मैं देख रहा हूँ सभी लोग को। नन्हे यार सर मज़ा आ गया क्लास में, बहुत बहुत धन्यवाद। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, अदरक जड़ नहीं तना है, रीजन क्या है फटाफट बताइए। अ, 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 जो कि अदरक है जड़ नहीं है तना है, क्या है इसका रीजन? You are right, यहाँ पे देखिए इसमें गांठें और पोरियाँ होती हैं। जी हाँ सही कहा, इसमें गांठें और पोरियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव देखिए, आजकल दूध को संतुलित आहार नहीं माना जाता है, इसका रीजन क्या है दोस्तों? जी हाँ सर, अ, सुरेश जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, सभी लोग को sir ji I love you, I love you too भाई सभी लोग को। हाँ लव you गुरु जी कुछ लोग बोल रहे हैं। यस you are right, इसमें देखिए क्या रीजन होता है, आयरन और विटामिन सी की कमी होती है, that's why. हाँ आयरन और विटामिन सी की कमी होती है, इस वजह से हम दूध को संपूर्ण आहार नहीं मानते हैं। क्लियर, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, एलिसा परीक्षण किसके निदान के लिए किया जाता है दोस्तों? जी बताएंगे दोस्तों। आप सभी लोगों से मेरा एक विनम्र निवेदन है, सविनम्र निवेदन है कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको सच में अच्छा लग रहा है, आप लगातार क्लासेस लगातार चाह रहे हैं तो प्लीज़ आप ज़रूर से एक लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो यस, यहाँ पे राइट आंसर होगा एड्स प्रतिरक्षी। एलिसा टेस्ट जो होता है दोस्तों वो एड्स प्रतिरक्षी का पता लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है जी, सही है आपका। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित में से देह निर्माता किसको कहते हैं? Which of, which of the following is known as an body builder? Body builder के नाम से हम किसको जानते हैं?
बहुत सारे लोगों के लव you love you लिख के आंसर आ रहे हैं। Thank you so much सभी लोगों के, आप लोग के प्यार के लिए। आपके प्यार से ही मैं बना हूँ सभी लोगों का। जुकाम हो रहा है, हाँ जुकाम थोड़ी सी हो गई है, धीरे धीरे सही हो जाएगा जी। अच्छा मौका दिया करिए, ठीक है मैं मौका दे रहा हूँ सभी लोग का। You are right, यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका प्रोटीन, जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों बॉडी बिल्डर ना। निम्नलिखित में से देह निर्माता का कार्य कौन करता है? तो प्रोटीन ही आपका देह निर्माता का कार्य करता है। क्लियर, याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अच्छा अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे है, इसका आंसर बताइए। 78, हाँ निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण सहायता कैंसर के निदान के लिए कौन सा परीक्षण सहायता करता है बताना है, बताइए जी कौन सा होगा यहाँ पे। You are right, इसको हम लोग बोलते हैं बायोप्सी बोलते हैं, जीव परीक्षा बोलते हैं, बायोप्सी बोलते हैं, जिसमें कैंसर के निदान के लिए जी आवश्यक होती है ये, ठीक है, सही कहा आपने। दोस्तों आप लोग वीडियो को शेयर कर रहे हैं कि नहीं? आप लोग वीडियो को शेयर करिए, दूर तक पहुंचाइए, जिससे और भी स्टूडेंट्स इसमें जुड़ें, आके साथ हिस्सा लें, क्लास अटेंड कर पाएँ सभी लोग, ठीक है। चलिए देखिए, निर्जलीकरण के दौरान आमतौर पर शरीर के किस पदार्थ की हानि हो जाती है, इन सभी ऑप्शन में से बताना है आपको आंसर क्या होगा। निर्जलीकरण जी, थोड़ा सा प्यास लग रहा है, मैं कुछ देर के लिए पानी पीऊंगा, बट अभी कंटिन्यू करते हैं हम लोग। सर आप कहाँ रहते हैं? जी मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश में रहता हूँ, जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सांसद हैं। यस you are right, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा sodium chloride. Sodium chloride is the right answer, दूसरा वाला आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है जी हाँ। जब एक तरीके से कह लीजिए हमारे शरीर में तरल पदार्थ जो कि फ्लूइड्स होते हैं और जो आवश्यक लवण होते हैं, साल्ट मतलब एच सी एल, ये सब बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे शरीर से निकल जाते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं निर्जलीकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेंगू ज्वर का रीजन क्या होता है बताइए। <clears throat> आप सभी लोग बताएंगे। सर मैंने चार लोगों को शेयर किया। अमर चंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद Amar ji, thank you so much. Knowledge for all ji, thank you so much. Class कब तक चलेगी? खाना खाने भूख लगी है। अच्छा ठीक है, आप खाना खा लीजिए, जाके खाना खा लीजिए, बस कुछ देर क्लास और चलेगी। हाँ हमारा नाम लीजिए जी, Rinku ji, you are right. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चौथा वाला वायरस। जी हाँ, virus is the right answer, सही है आपका, ठीक है। तो आप लोग को भूख लग गई भाई बहुत तेज़ से, सभी लोग को भूख लग गई है, सभी लोग को भूख लग गई है। क्लास को यहीं पे एंड कर दें, अब कल की क्लास में हम लोग आएंगे जैसा कहिए। चलिए क्लास को यहीं पे हम लोग एंड करते हैं और कल मिलेंगे। हाँ साइंस की क्लास डेली शाम में होती है, मैं आपको टाइम बता दे रहा हूँ। सुबह आपकी क्लास दस बजे होगी, जो कि हाँ कल मैं ज्योग्राफी लेके आऊँगा आप लोगों के लिए, ठीक है। शाम आ, कल कल दोपहर में भी क्लास रहेगी एक बजे के आसपास, जिसमें मैं जी के जी एस लेके आऊँगा। सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम है ओम, ओम जायसवाल। नीचे मैंने मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम की आईडी है, आप वहाँ से मुझे विजिट कर सकते हैं, देख भी सकते हैं, ठीक है। एक बजे शाम के पाँच बजे मैं साइंस लेके आऊँगा। कल तीन क्लास थोड़ा जल्दी जल्दी होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ जो लोग भी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है।
आ, आप रिप्लाई नहीं करते हैं, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं सबके आंसर देखता हूँ। अब मैं सबके आंसर देख रहा हूँ, अब सभी लोग से मैं बात भी कर सकता हूँ कुछ देर। कंटिन्यू रखिए, कंटिन्यू रखें, अच्छा ठीक है, तो कंटिन्यू रखते हैं। बीस क्वेश्चन और बचा उसको भी कर लेते हैं। बस मैं थोड़ा सा पानी पी लूँ, हाँ थोड़ा सा पानी पी लूँ, आप लोग रुकेंगे तो मैं पानी पी लूँ बस, उसके बाद फिर बीस क्वेश्चन और बचा उसको भी कंटिन्यू करते हैं। चलिए ठीक है, मेरा जलपान हो गया, मैं अब बीस क्वेश्चन और कंटिन्यू कर देता हूँ, सभी सौ क्वेश्चन पूरे हो जाएं पहले। ठीक है, पानी पी लिया मैंने, अब ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 81, फटाफट बताएंगे आप लोग, आंसर बताइए। निम्नलिखित में से किसको उत्तम कोलेस्ट्रॉल माना जाता है? Master ji time table, time table कल देखिए, टाइम टेबल आप मान के चलो दस बजे का है, पाँच बजे का है और रात्रि के आठ बजे का है और रात्रि के साढ़े दस बजे का, ये क्लास की टाइमिंग है एक तरीके से पूरी की पूरी। ठीक है, निम्नलिखित में से किसको उत्तम कोलेस्ट्रॉल माना जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखिए एच डी एल को माना जाता है, जिसको बोलते हैं हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। ठीक है, देखिए बहुत सारे लोग चले गए हैं, तो ऐसा करते हैं कि अब कल ही, कल ही करते हैं इसको, ठीक है, आज रहने देते हैं, कल मैं लेके आऊँगा। बहुत सारे लोग मूव कर चुके हैं तो उन लोगों का छूट जाएगा, मैंने बोल दिया यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। जी देखिए चंदन कुमार, संजय जी, रुकेश, प्रशांत, रामजी रामजी, देव कुमार, टैगोर राय जी, संदीप, डेली तीन चार क्लासेस चलती हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ फटाफट आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अ, अमर शुक्ला जी, मैं सबको देखता हूँ, ऐसे ना बोलिए आप, ठीक है। <clears throat> दीपक, अ, संदीप जी, रूबी, कमलेश, विकेश जी, रिंकू, हाँ सभी लोग, पूजा प्रजापति जी, अ, शिवांशी मिश्रा, राजेश कुमार, पुरुषोत्तम, बबलू कुमार, नेहा कश्यप, दीपक जी, गगन चहर, अ, अमर शुक्ला जी, देव कुमार, मंजीत, पुरुषोत्तम, ठीक है। सर आप हमारे लिए इतना हार्डवर्क क्यों कर रहे हैं? हार्डवर्क कर रहे हैं बस जानिए कि मान लीजिए हम भी पढ़ रहे हैं, आप लोग को पढ़ा रहे हैं और क्या, ठीक है। Gagan Chahar ji, thank you so much, thank you so much आप सभी लोगों का। इसी तरह लगातार अपने प्यार को बरसाते रहिए। जितने भी लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, बहुत सारे लोगों ने वीडियो को नहीं लाइक किया है, तो आप लोग वीडियो को एटलीस्ट लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा वीडियो पसंद आया हो तो, ठीक है। इसी तरह मैं लगातार क्लासेस लाता रहूँगा, रुकूंगा नहीं जब तक आपका एग्ज़ाम ख़त्म नहीं होता है, ठीक है। अभी के लिए इतना है क्योंकि I know बहुत ज़्यादा रात हो चुका है, तो आप लोग सोएंगे। सौ क्वेश्चन हैं पूरे, सौ क्वेश्चन पूरे हैं, बट अब बहुत सारे लोग मूव कर चुके हैं, सभी लोग जा चुके हैं, तो उनका छूट जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग इसी तरह पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। देखिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये साइंस क्वेश्चन मैंने 500 प्रोवाइड किए हुए, सेम टू सेम ये क्वेश्चन जो स्टार्ट है ना, 500 आप पूरा पढ़ सकते हैं। तो लिंक नीचे है, आप फटाफट वहाँ से जाके भी पढ़ सकते हैं। अ, लिंक मैंने नीचे दे दिया है। 500 क्वेश्चन साइंस के हैं, 200 क्वेश्चन केमिस्ट्री का है, Reasoning का देखिए 250 क्वेश्चन है, सभी का लिंक नीचे है। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, अगर आपका मन हो तो, ठीक है। माई सेल्फ ओम जायसवाल।
सर कैसे तैयारी करें, मैं एक वीडियो बनाऊंगा स्पेशली बस आपसे बातचीत करने के लिए, मैं लाइव आऊँगा तो मैं आपको इसमें बताऊंगा अच्छे तरीके से, ठीक है। तो thank you so much sir, मैंने ऑलरेडी लाइक कर दिया है। शिवम पांडे, बहुत बहुत धन्यवाद शिवम जी। और <laughs> कुछ लोग बोल रहे हैं और पढ़ाइए, लेकिन बहुत सारे लोग चले गए हैं। कोई नहीं, मॉर्निंग में मिलते हैं हम लोग, मॉर्निंग में मिलते हैं दस बजे, दस बजे मिलिए, एकदम रेडी रहेंगे दस बजे हम लोग जियोग्राफी पढ़ेंगे, भूगोल बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा कल मैंने आपको, ठीक है, एकदम रेडी रहिएगा, आपका पूरा तैयारी होगा, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, good night to all of you, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। गुड नाइट, गुड नाइट, जय हिंद, वंदे मातरम।